हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, अपना और अपनी पढ़ाई का ध्यान बहुत अच्छे तरीके से रख रहे होंगे। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही लिया होगा, आज हम बात करने वाले हैं kalpana chawla जी के बारे में। ठीक है, प्रॉपर तरीके से बायोग्राफी देखेंगे इनकी, इनके बारे में क्या-क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट है, क्यों ये इतनी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है हमारी पूरी कंट्री के लिए, पूरे विश्व के लिए, वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में। चलिए, मैं उपासना जैन आप सभी का स्वागत करती हूँ रेडियन लर्निंग के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। यहाँ बात कर रहे हैं हम लोग kalpana chawla जी के बारे में, क्यों ये इंपॉर्टेंट है, हाल फिलहाल में ये सुर्खियों में क्यों रही है, इसके बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं, ये एस्ट्रोनॉट है, सबको पता है इनके बारे में, नहीं पता तो अभी पता चल जाएगा। First women of Indian descent to go to space, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। फर्स्ट वुमेन ये इंडियन डिसेंट की रही हैं to go to space, space में जाने वाली इंडिया से पहली ये वुमेन रही हैं एस्ट्रोनॉट, राइट, जिनका नाम है kalpana chawla. चलिए अब यहाँ मैं आपको बता दूं, Kalpana Chawla was the first woman of Indian origin to fly to space, ये आपको पता होना चाहिए, as already I told you, right. She was an Indian American astronaut who first flew on space shuttle Columbia in 1997 as a mission specialist and primary robotic arm operator. मतलब वह एक भारतीय अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री थी जिन्होंने पहली बार उन्नीस सौ सत्तावन में एक मिशन विशेषज्ञ और प्राथमिक रोबोटिक आर्म ऑपरेटर के रूप में अंतरिक्ष शटल कोलंबिया से उड़ान भरी। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। साथ ही यहाँ पर बात कर लेते हैं इनके बारे में कुछ कुछ और। 2003 में दुर्भाग्यपूर्ण स्पेस शटल कोलंबिया में दूसरी बार अंतरिक्ष में गई, जो पृथ्वी के वायुमंडल में फिर से प्रवेश के दौरान विघटित हो गई। साथ ही मैं आपको बता दूं, चावला जो थी kalpana chawla, उन सात क्रू मेंबर्स में से एक थी जिनकी कोलंबिया स्पेस शटल आपदा में मौत हो गई। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये न्यूज़ थी उस टाइम पर, आज भी ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात है कि भैया 2003 में हमें ये चीज़ें देखने को मिली। चलिए साथ ही बात कर लेते हैं उनके जन्म के बारे में, उनके वो कहाँ से रहते हैं, उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में थोड़ी थोड़ी। Kalpana Chawla was on March 17 1962 in Karnal in present day Haryana. India में जो है हरियाणा, हरियाणा में जो है करनाल, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था 17 मार्च उन्नीस सौ बासठ को, right. She got a bachelor of engineering degree in aeronautical engineering from Punjab Engineering College India. उन्होंने बैचलर डिग्री पूरी करी थी इंजीनियरिंग में, कहाँ पर? Aeronautical engineering from Punjab Engineering College में। चलिए साथ ही ये उनकी इमेज आप लोग देख लीजिए, बचपन की इमेज ही आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ये प्रॉपर तरीके से वो एस्ट्रोनॉट बन चुकी हैं तब की इमेज है। चलिए साथ ही मैं आपको बता दूं क्या 1982 में संयुक्त राज्य अमेरिका वो चली गई थी और उन्नीस में आर्लिंगटन में टेक्सास विश्वविद्यालय में एरोस्पेस इंजीनियरिंग में मास्टर ऑफ साइंस की डिग्री उन्होंने प्राप्त करी। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, मास्टर ऑफ साइंस की डिग्री उन्होंने कहाँ पर प्राप्त करी, ये आपको हमने ऑलरेडी बता दिया, 1984 की बात ये है। चलिए, she later did a second masters in 1986 and a PhD in aerospace engineering in 1988 from the University of Colorado Boulder. तो यहाँ बात की गई है कोलोराडो बोल्डर के बारे में। कोलोराडो बोल्डर से उन्होंने सेकंड मास्टर की डिग्री हासिल करी 1986 में और पीएचडी करी उन्होंने 1988 में। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। चलिए, साथ ही आप इमेज आपकी इनकी देख पा रहे हैं, एस्ट्रोनॉट ये हैं, साथ में ये स्पेस के अंदर की उनकी इमेज प्रॉपर तरीके से देख पा रहे हैं। चलिए, साथ ही यहाँ बात कर लेते हैं, she began working at NASA's. यहाँ बात की गई है नासा में उन्होंने 1988 में वर्क स्टार्ट करा, एम्स रिसर्च सेंटर में उन्होंने अपना वर्क करना स्टार्ट कर दिया 1988 में, राइट। अब यहाँ मैं आपको बता दूं, अप्रैल 1991 में अमेरिकी नागरिक बनने के बाद उन्होंने नासा के अंतरिक्ष यात्री कोर के लिए आवेदन किया और मार्च उन्नीस सौ पचानवे में इस समूह में वो शामिल हो गई। तो 1991 के अप्रैल में उन्होंने, उन्होंने आवेदन किया किसके लिए, अमेरिकी नागरिक बनने के बाद उन्होंने नासा के अंतरिक्ष यात्री कोर के लिए आवेदन किया और उन्नीस सौ पचानवे में वो उस ग्रुप में ज्वाइन उन्होंने कर लिया। चलिए, साथ ही मैं आपको बता दूं, ये देखिए, आप देख रहे हैं आप लोग क्रोनोलॉजी ऑर्डर में सारी चीज़ें चल रही हैं, तो प्रॉपर तरीके से मैं आपको क्रोनोलॉजी ऑर्डर में सारी चीज़ें बता रही हूँ। साथ ही मैं आपको बता दूं, she was selected for her first flight in 1996 and her mission began on November 19, 1997 as part of the six-member crew that flew aboard Columbia Space Shuttle Flight STS-87। तो ये आपको पता होना चाहिए, 1996 में अपनी पहली उड़ान के लिए उन्हें चुना गया था और उनका मिशन 19 नवंबर 1997 को कोलंबिया अंतरिक्ष शटल उड़ान एस टी एस सतासी से उड़ान भरने वाले छह सदस्य चालक दल के हिस्से के रूप में शुरू हुआ। चलिए, she become the first Indian women to go into space and logged in more than 372 hours in space. तो ये आपको पता होना चाहिए, 372 घंटे से अधिक समय में प्रवेश किया, अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला वो उस टाइम पर बनी थी। चलिए, she was selected for her second flight in 2001। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, 2001 में उन्हें दूसरी उड़ान के लिए चूज कर लिया गया था। शेड्यूलिंग संघर्षों और तकनीकी समस्याओं के कारण मिशन में बार-बार देरी हुई।
अंतरिक्ष यान को अंततः 16 जनवरी 2003 को दुर्भाग्यपूर्ण एस टी एस एक सौ सात मिशन पर उड़ान उड़ान भरी और चालक दल ने अंतरिक्ष विज्ञान और पृथ्वी और उन्नत प्रौद्योगिकी विकास का अध्ययन करते हुए लगभग 80 प्रयोग करे। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। साथ ही आप इमेज इनकी देख पा रहे हैं, यहाँ पर प्रॉपर तरीके से इनकी इमेज आपको देखने को मिल रही है। चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं क्या, यहाँ मैं आपको बता दूं लॉन्च के दौरान स्पेस शटल के बाहरी टैंक से फॉर्म इंसुलेशन का एक टुकड़ा टूट गया था और ऑर्बिटर के बाएं पंख से टकरा गया, जिससे गंभीर क्षति हुई थी और पृथ्वी के वायुमंडल में फिर से प्रवेश करने पर क्षति ने गर्म वायुमंडलीय गैसों को अंतरिक्ष यान की आंतरिक विंग संरचना में घुसने और नष्ट करने की अनुमति भी दे दी, जिससे यह अलग हो गया। तो आपको यहाँ पर चीज़ें इस तरह से देखने को मिलने वाली हैं। चलिए, Kalpana Chawla along with six other crew members died on February 1st 2003 when the Columbia Space Shuttle। यहाँ पर बात की जा रही है किसके बारे में, kalpana chawla जी के बारे में और उनके साथ में छह अन्य चालक दलों के सदस्यों की मृत्यु 1 फरवरी 2003 को होने मतलब हमें देखने को मिली, जब कोलंबिया अंतरिक्ष यान अपने 28वें मिशन को समाप्त करने के लिए निर्धारित होने से कुछ समय पहले टेक्सास के ऊपर बिखर गया। तो ये आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट ये न्यूज़ बनी थी उस टाइम पर भी, आज भी ये बहुत इंपॉर्टेंट बन चुका है। चलिए ये अब यहाँ पर बात करते हैं प्रेजेंटली ये न्यूज़ में क्यों है। ये आपको दिख रहा है Kalpana Chawla centre for research in space science and technology. तो यहाँ पर बात की जा रही है हाल फिलहाल में एक सेंटर को बनाया गया है, सेंटर को लॉन्च किया गया है। तो मैं आपको बता दूं honourable mister of minister of defence Shri Rajnath Singh ji, इनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया है Kalpana Chawla centre for research in space science and technology. ये कौन है? डीएम है, डिफेंस मिनिस्टर है। अब यहाँ पर बात करते हैं एक्चुअली में हाल फिलहाल में सुर्खियों में ये क्यों रहा, तो ये मैं आपको बता दूं क्या, union defence minister Rajnath Singh inaugurated Kalpana Chawla centre research in space science and technology at Chandigarh university, Chandigarh university में इनके द्वारा इनॉग्रेशन किया गया। क्या साइंस स्पेस, यहाँ पर बात की जा रही है centre for research in space science and technology के बारे में kalpana chawla जी के नाम से। चलिए यहाँ मैं आपको बता दूं, the establishment of research centre is an important step towards strengthening the space sector of the country. तो यहाँ पर चीज़ें इस तरह से आपको देखने को मिलने वाली हैं। ये देख लीजिए आप लोग, इनॉग्रेशन कर रहे हैं, <coughs> सॉरी इनॉग्रेशन हो रहा है, इनॉग्रेट कर रहे हैं राजनाथ सिंह जी। चलिए साथ ही मैं आपको बता दूं क्या, रक्षा मंत्री ने केंद्र की तुलना भारत के गौरव kalpana chawla से करी और यह उम्मीद करते हुए कहा कि भैया यह भारत में जन्मे अंतरिक्ष यात्री की उल्लेखनीय उपलब्धियों के समान सफलता की नई ऊंचाइयों को छुएगा और जिन्होंने भारत के सार्वभौमिक पहचान दिलाई, जिन्होंने भारत को सार्वभौमिक पहचान दिलाई। तो यहाँ पर उनको बहुत ज़्यादा प्राउड मोमेंट था ये एक इंडिया के लिए, इंडिया की हर लड़की के लिए और kalpana chawla जी के लिए, साथ में उनकी पूरी फैमिली के लिए। बहुत ही ज़्यादा प्राउड वाला मोमेंट था जब डिफेंस मिनिस्टर ऐसी बात कह रहे हैं। और यही चीज़ें होती हैं जो और लड़कियों को मोटिवेट करती हैं, स्पेशली गर्ल्स को, ठीक है। तो आई होप चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। बहुत सारी लड़कियां हैं जो बहुत सारी चीज़ें छोड़ देती हैं, बहुत सारे ड्रीम्स छोड़ देती हैं, बट उनको बेसिकली उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर वो पढ़ाई में अच्छी हैं तो उन्हें पढ़ाई में आगे बढ़ना चाहिए, अगर वो स्पोर्ट्स में अच्छी हैं तो वो उनको स्पोर्ट्स में आगे बढ़ना चाहिए, अगर वो वोकेशनल एक्टिविटीज़ में अच्छी हैं तो डेफिनेटली उनको वोकेशनल एक्टिविटीज़ में ही आगे बढ़ना चाहिए। और आजकल तो बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है गवर्नमेंट साइड से। चलिए यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट। सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, और हमने बताया भी था, 17 मार्च 1962 में उनका जन्म हुआ था और 1 फरवरी 2003 को हमने इतनी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी को खो दिया था। चलिए, first Indian American astronaut and first Indian women in space, तो आपको पता होना चाहिए इनके बारे में। आई होप चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आई होंगी। कोई भी डाउट है अगर तो प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। Thanks for watching this video, have a good day, bye bye and take care.